नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका फेवरेट शो Chakravyuh और Chakravyuh के सवालों के घेरे में आज हैं भारतीय जनता पार्टी Chandigarh के भाजपा अध्यक्ष Sanjay Tandon साहब। बहुत बहुत स्वागत है आपका Chakravyuh में।
धन्यवाद धन्यवाद।
सबसे पहले तो हम आपको बधाई देंगे कि आप के प्रधान रहते हुए भारतीय जनता पार्टी ने नोटबंदी के दौरान भी एक बड़ी विजय हासिल की। कैसे किया ये चमत्कार आपने?
पहले तो मैं आपका, आपके चैनल का और सारी Chandigarh की जनता का धन्यवाद करना चाहता हूं, जिनकी वजह से हमारी जीत हुई है।
लेकिन जो लोग हार गए ना, वो आरोप लगा रहे थे कि Sanjay Tandon एक तो दबंगई दिखाते थे हर एक जगह, सरकार का फायदा उठाते थे, केंद्र में सरकार है, और कुछ गड़बड़ कहते ईवीएम में भी कर दी।
देखिए, एक कहावत आती होती है, बचपन में पढ़ते थे, आपने भी सुनी होगी, नाचना जाने आंगन टेढ़ा। मुझे लगता है कि जिस वक्त आदमी कहीं गिर जाता है तो उसको बस आंगन को टेढ़ा कहने के अलावा कोई चारा नहीं रह जाता। मुझे सहानुभूति है उन लोगों से जो ऐसी बात करते हैं, लेकिन आ, वो लोग भी अपने दिल के अंदर जानते हैं ये जो एक जीत हुई है, एक हमारे राष्ट्रीय नेता जो नेतृत्व हैं उनका मार्गदर्शन हमें रेगुलरली मिलता रहा और हमारे कार्यकर्ता जो हैं उनकी मेहनत जो है एक बूथ स्तर के ऊपर, ये उसका एक रिजल्ट है। ओवरऑल एक एटमॉस्फेयर जो नोटबंदी का उस समय आया, उसकी वजह से कुछ लोग परेशान भी थे और कुछ लोग खुश भी थे। लोगों को कुछ जगहों पे जैसे कोई दिक्कत होती थी तो उसको आगे बढ़ाने के लिए विपक्षी दल ने सिर्फ सारे मुद्दे Chandigarh के एक तरफ रख के उन्होंने सिर्फ नोटबंदी एक मुद्दा लेके लोगों के पास जाते रहे। जैसे जैसे वो मुद्दा वहां रेज करते थे, वैसे वैसे हम और हमारे स्टार प्रचारक उस मुद्दे का जवाब देते थे।
बिल्कुल, स्टार प्रचारक पे आऊंगा।
जब जब
ये जो स्टार प्रचारक आप लेकर आए, Himachal Pradesh के अनुराग ठाकुर हों, धूमल साहब हों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष मनोज जी, आपको लगता है नगर निगम चुनाव में इतनी ताकत झोंकने की जरूरत थी? नगर निगम चुनाव को ऐसे लड़ा आपने जैसे विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा के चुनाव हो।
Chandigarh एक केंद्रीय शासित प्रदेश है। केंद्रीय शासित प्रदेश में जो सांसद के चुनाव के बाद एक चुनाव, ना तो कोई असेंबली है, ना कोई लेजिस्लेटिव काउंसिल है, कोई और चुनाव नहीं है। हमारे पास सीधी कॉरपोरेशन आती है। तो कॉरपोरेशन के चुनाव में अगर मेरी रणनीति में मैंने पहले सबसे पहले बूथ इंचार्जेस का सम्मेलन किया, बूथ इंचार्ज के सम्मेलन के बाद मैंने बूथ समितियों का सम्मेलन किया जो पाँच हज़ार लोगों का, जिसमें मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष आए। मैंने उसमें अपना पूरा जो रोड मैप चुनाव का वो मैंने लोगों के आगे रखा।
पिछला जो मेरा सवाल था और ये जो अब मैं सवाल पूछ रहा हूँ, इसके जवाब में आपने तकरीबन सात बार मैंने या मेरे शब्द का प्रयोग किया और दो बार आपने हमने शब्द का प्रयोग किया, और यही आप पे आरोप है। ये मेरे सवाल का आधार बनाने के लिए काफ़ी था। कहते कि Sanjay Tandon व्यक्ति तो अच्छे हैं लेकिन तानाशाह हैं। वो कहते जो मैं कहता हूँ, जो जो मैं कहता हूँ, जो मैं कहता हूँ बस मैं ही मैं हूँ, दूसरा और कोई नहीं।
धन्यवाद आपके पहले पहले सेंटेंस का धन्यवाद तो कर दो।
ये आपके पार्टी के लोग कहते हैं।
देखिए, जिस वक्त भी किसी चीज़ के अंदर एक सफलता मिलती है, एक अंग्रेजी की कहावत है कि success has many fathers whereas the failure is a still born child. ये कहा जाता है। ये क्यों कहा जाता है कि जैसे ही आप सफल होते हैं, अगर यही आप देखिए, अगर चार सीटें भाजपा की आई होती तो ये सब लोग जो आपको अभी कह रहे हैं, ये सब लोग के निशाने के ऊपर सिर्फ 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 एक ही व्यक्ति होता, वो होता कि Sanjay Tandon.
<laughs> आप आपके सिर पे ठीकरा फोड़ते,
जब इस चीज का है तो मैं उसका मैं सर झुका के एक्सेप्ट करने को तैयार होता। लेकिन जिस वक्त सफलता हुई, ये सफलता के अंदर कुछ पैमाने हैं, कुछ है एक माहौल का पैमाना है। माहौल हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने दिया। एक काम की जो थी विकास का था, वो हमारे दस महीने की वर्किंग जो हमारे जो मेयर थे उनकी और चौदह साल की वर्किंग कांग्रेस की, ये कंपैरिजन हमने जनता के सामने रखा।
लेकिन जो आपका मैनिफेस्टो जारी हुआ उसमें जो आपने उपलब्धियां गिनवाई, वो गिनवाई आपने ज़्यादा केंद्र सरकार की, Chandigarh में ज़्यादा उपलब्धियां गिनवाने के लिए थी नहीं आपके पास।
तीसरी चीज, मैं उसी पॉइंट मैं उसी पॉइंट पे आ रहा हूं, मैं उसी पॉइंट पे आ रहा हूं। दस महीने चौदह साल एक ये कंपैरिजन था, एक कंपैरिजन था ढाई साल वर्सेस दस साल। हमने ढाई साल वर्सेस दस साल भी दिया। जब Chandigarh के लोगों ने वोट डालना है तो मैंने जिस व्यक्ति के लिए जो काम, जो जिस काम के लिए आगे बढ़े, चाहे वो केंद्रीय सरकार के माध्यम से हुए, चाहे Chandigarh एडमिनिस्ट्रेशन के माध्यम से, चाहे वो Chandigarh हाउसिंग बोर्ड के माध्यम से, चाहे वो पुलिस के माध्यम से, चाहे वो कारपोरेशन के माध्यम से, चाहे एस्टेट ऑफिस के माध्यम से, ये पांच छह दायरे हैं जहां से काम लोगों के होते हैं। जब उनको लगा कि ढाई साल के अंदर एक काम करने की प्रथा शुरू हुई है, ऐसे ऐसे हमने वो काम करवा दिए जो काम हाउसिंग बोर्ड के अंदर पिछले दस साल से कभी लोगों ने सुना भी नहीं था, और होने के तो उनको ख्वाहिश भी मुक गई थी कि ये ये जो कांग्रेस के लोग हैं ये नहीं करवा पाएंगे। हमने आते ही उनको उन कामों के ऊपर ध्यान दिया। मैं उसको अपनी उपलब्धि क्यों ना बताऊं? अगर वो काम आपको डिलीवर डिलीवर होता है कारपोरेशन के थ्रू।
हम मान रहे हैं ना, वो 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 वाला वो वाला जो सारा क्रेडिट है वो पूरा का पूरा क्रेडिट आज की तारीख में Sanjay Tandon को ही जाता है। कोई नहीं देना चाहता होगा फिर भी वो आप ही को जाता है। जो स्टाइल है आपका, एक दबंग वाला स्टाइल है, पहले आप से शुरू होते हैं आप, फिर आप तुम से आते हो, फिर तू पे आते हो और फिर तू बदू हो जाती है, और पार्टी की जो गुटबाजी है वो कम होने का नाम नहीं ले रही है।
आज तक किसी व्यक्ति के साथ जो तू शब्द का प्रयोग हमारे पार्टी के अंदर वो किया नहीं गया है, खास तौर के ऊपर मैंने तो आज तक नहीं किया।
ये कहावत है, पहले आप फिर तुम फिर तू फिर तू बदू होते गए, जो जो गुट जो गुटबाजी रही।
नहीं नहीं, कहावत नहीं, ये ये कभी भी नहीं हुआ। मेरी शब्दावली, मैं उसके ऊपर आता हूँ, मेरी मेरी शब्दावली
हाँ, ये एग्जाम्पल है, हम ये नहीं कह रहे कि आप तू कह के बात करते हो, लेकिन जो रिएक्शन होता है वो ऐसा होता है, हाँ, कि प्यार से समझाया तो ठीक है, नहीं तो Sanjay Tandon को समझाना आता है।
मेरी शब्दावली काम करने की है, मेरी शब्दावली मेरी शब्दावली काम करने की है। मैंने कभी किसी व्यक्ति से ऊंची आवाज़ में बात नहीं करी, मैंने कभी किसी व्यक्ति को ऐसा कोई शब्द बोलकर एड्रेस नहीं किया। कुछ लोग हैं कि जिनका ध्यान जो पार्टी के अलावा दूसरी चीज़ों में, देखिए उनका भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। वो कहा जाता है निंदक नेड़े राखिए, आंगन कुटी छवाए, बिन साबुन पानी बिना निर्मल करे सुहाए।
अब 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 आप अब आप फॉर्म में आ रहे हैं, जो निंदक की बात कर रहे हैं, हरमोहन धवन, हरमोहन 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 धवन की बात कर रहे हैं, या सतपाल जैन साहब की कर रहे हैं, या किरण खेर से कोई शिकायत हो।
अब हमारे जो निंदक भी, अब आप, आप इशू ही, आप जब इशू ही वो ले रहे हैं तो मैं आपको देखिए, मेरे लिए तीनों, तीनों जो हैं बड़े रिस्पेक्टेड हमारे लीडर्स हैं। मेरे को पर्सनल तौर के ऊपर कोई किसी के साथ काम करने में कोई दिक्कत नहीं रही है और जहाँ जहाँ भी ज़रूरत हुई है मैं उनका सहयोग काम के लिए ले सका।
सहयोग मिला आपको इन चुनाव में?
मेरे को जहाँ जहाँ ज़रूरत रही है मैं उनका सहयोग ले सका हूँ, इसीलिए ये, ये परिणाम आपके सामने।
सहयोग लेना है या नहीं लेना ये आप डिसाइड करते हैं।
नहीं, सहयोग लेने के लिए हम सबको आमंत्रित करते हैं। कुछ लोग सहयोग देते हैं, कुछ लोग कम देते हैं, कुछ लोग उससे कम देते हैं।
ये राजनीति है, ऊपर चढ़ते हुए को सभी खींचने की कोशिश करते हैं,
देखिए, देखिए किसी भी Chandigarh के अंदर मैं 2010 में मैं शायद 15 जनवरी को मैं अध्यक्ष बना था। उस वक्त ना तो संसद सदस्य बीजेपी से थे, ना पंचायत समिति सदस्य बीजेपी चेयरमैन बीजेपी के थे, ना मार्केट कमेटी बीजेपी के पास थी, ना कारपोरेशन बीजेपी के पास थी। आज मेरे को इस चीज़ की एक सेटिस्फेक्शन है कि जो इस काल के अंदर हम ये चारों सीटों के ऊपर पहुंच सके हैं। अगर ये पहुंच सके हैं तो अगर सब लोगों का कुछ ना कुछ सहयोग इस चीज़ के अंदर ना हो, मैं सबको एक कार्यकर्ता के तौर के ऊपर मान रहा हूं, मैं किसी को ए बी सी को मैं कोई इंडिविजुअली, यस, मैं किसी इंडिविजुअल व्यक्ति को नहीं मैं एड्रेस कर रहा।
खुद को भी, खुद को भी। हाँ,
सब कार्यकर्ता अगर मिलके काम ना करें तो शायद ये सफलता संभव नहीं है।
ये बंदा जो हमारे सामने बैठा है ये भी बिंदास है और मन की बातों को ये भी पढ़ना जानते हैं। धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं। आपसे गुजारिश है आप कहीं मत जाइए, रिमोट को बिल्कुल हाथ मत लगाइए, क्योंकि आज Sanjay Tandon है Chakravyuh में और हम लौट रहे हैं एक बहुत ही छोटे से कॉमर्शियल ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइए, हम यूं गए और यूं आए।
ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों का एक बार फिर स्वागत है। आज Chakravyuh में है Sanjay Tandon साहब। Sanjay Tandon साहब भारतीय जनता पार्टी के जो गिने चुने लोग हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत से साथ दिया, उस परिवार से आपका ताल्लुक है। आपके पिता गवर्नर हैं अभी छत्तीसगढ़ के, रामजी दास टंडन साहब। तो लोगों का ये कहना है कि Sanjay Tandon उनके जो रिलेशंस हैं संघ के साथ या पार्टी के आला कमान के नेताओं के साथ, उनके दम पर औरों को थोड़ा सा दबाने की कोशिश करते हैं।
नहीं, आप इसको उपलब्धि मानते हैं या इसको शिकायत मानते हैं?
शिकायत मानते हैं हम इसको।
आप इसको शिकायत मानते हैं तो शिकायत करता सामने होना चाहिए। सुनी हुई बातों के ऊपर, सुनी हुई बातों के ऊपर तो रिपोर्टें लिखी नहीं जाती।
शिकायतकर्ताओं के शिकायतकर्ताओं का प्रतिनिधित्व करने का सौभाग्य आज मुझे मिला है और वो आपको टीवी पे देख रहे हैं।
मैं वही मैं मैं वही कह रहा हूँ, शिकायत कोई भी नहीं करेगा। उसका कारण मैं बताता हूँ। मेरे पिताजी ने अपना कार्यकाल अमृतसर से राजनीति का शुरू किया।
जी।
अमृतसर से करते हुए उन्होंने उसका अंतिम जो अपना चुनाव था वो राजपुरा से लड़ा।
जी।
जिस वक्त मैंने राजनीति की दहलीज के ऊपर कदम रखा तो मैंने Chandigarh से अपनी राजनीति शुरू करी। मैं 95 में एग्जीक्यूटिव मेंबर Chandigarh में बना। मैं उसके बाद पाँच साल सीए सेल का Chandigarh का अध्यक्ष रहा। चार्टर्ड अकाउंटेंट होने के नाते मैं CAs, professionals, company secretaries, MBAs को इकट्ठे करके हम लोग जो सतपाल जैन जी के, कृष्णलाल शर्मा जी के चुनाव के अंदर हमने बड़ी सक्रियता से हमने रोल प्ले किया। मेरे ये सारे कार्यकाल के अंदर पिताजी अपनी जगह के ऊपर पंजाब में काम करते रहे हैं।
राजपुरा की बात कर रहे थे, फादर साहब राजपुरा से चुनाव लड़े आपने कहा था। इस बार टिकट देने के लिए भारतीय जनता पार्टी बहुत कोशिश कर रही थी कि राजपुरा से आपको खड़ा कर दें, क्योंकि आपका बैकग्राउंड है वहाँ का, आपके पिताजी वहाँ से लड़े थे। इस बार आपने मना कर दिया, क्यों?
नहीं, Chandigarh के अंदर मेरे को काम करते हुए 20 साल हो गए और Chandigarh के अंदर बहुत सक्रियता से देखा जाए तो पिछले 10 साल के अंदर जो है वो मैं काम करता रहा हूँ। अब इसके बाद अगर ऐसा कहीं पर आया है कि कहीं जो हमारी हाईकमांड ने कुछ ऐसा कहा है, ये हाईकमांड ही इसका जवाब दे सकती है कि उन्होंने ये ऐसी बात कही कि नहीं, मेरे से कोई इस विषय के ऊपर बात नहीं हुई।
आपसे पूछा गया था लड़ोगे वहाँ से?
इतना मैं ज़रूर कह सकता हूं कि कि जो मीडिया के अंदर इस तरह की स्पेकुलेशन ज़रूर आई है।
पक्के पॉलिटिशियन हैं आप, बताएंगे नहीं कैमरा पे। हाँ हाँ, मीडिया में चल रहा था कि राजपुरा से आपको भारतीय जनता पार्टी टिकट देना चाहती थी, लेकिन आपने मना कर दिया।
देखिए देखिए वहाँ पे वहाँ पे लोगों के साथ संपर्क मेरा पिछले कई बरसों से रहा है, तो लोग उस संपर्क में जहाँ पे कहीं पे कोई सर्वे होते हैं, लोग पूछते हैं, एक दूसरे को पूछते हैं, कहते हैं ये आदमी अच्छा है। हम ईटीवी की बात करते हैं, हम कहते हैं मुकेश भाई बहुत अच्छे हैं, तो इससे आपका स्टॉक बढ़ जाता है।
हाँ, मेरी तारीफ करके मेरे सवाल बुलाना चाहते हैं आप, आप पक्के पॉलिटिशियन हैं।
सो, आप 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 अगर ऐसी चीज मुझ पे अप्लाई कर सकते हैं तो मैं आप पे क्यों नहीं करूंगा?
<laughs> अच्छा, खैर, अभी हम अगर बात करें देश की राजनीति की, क्योंकि जैसा हमने बताया कि भाजपा के जो वरिष्ठतम नेताओं में से आपके पिताजी एक हैं, यानी बहुत पहले से जुड़े हैं। अब क्योंकि सत्ता में आ गई सरकार तो हर कोई जुड़ना चाहता है, पार्टी छोड़ छोड़ के लोग जुड़ रहे हैं। तो जो पिताजी का नाम है उस नाम का आपको फ़ायदा होता है या नुकसान होता है? कई बार आला कमान कहती है यार Sanjay Tandon को ये जिम्मेदारी दी जाए तो ऐसे कहेंगे कि टंडन साहब के बेटे हैं, इस करके दे दी, तो फ़ायदा होने के बजाय नुकसान हो गया।
देखिए, दोनों तरह की चीज़ें हैं। आप जब बचपन से होते हैं तो आपके पिता जब किसी से मिल रहे हैं, आप एज अ शेडो कहीं ना कहीं साथ में होते हैं, तो वहाँ पे एक दूसरे के साथ मिलने का, आपके चेहरे को रजिस्टर होने का मौका मिल जाता है। ये एक फ़ायदे की साइड पे है। नुकसान की साइड पे ये है कि जिस वक्त कोई भी चीज़ होती है, कोई आप काम कर रहे हो, आपके पिता भी काम कर रहे हैं, तो जो आला कमान को लगता है कि अगर अगर पिता को अगर एक जगह के ऊपर कहीं पे उनको एडजस्ट हुआ हुआ है तो कोई बात नहीं, बच्चे को भी समय मिलेगा तो वो भी आ जाएगा।
ऑब्लाइज कर दिया, चलने चलने दो।
तो कहीं ना कहीं ऐसा कहीं किसी वक्त महसूस होता है। लेकिन फिर भी मैंने जैसे आपको पहले कहा कि कर्म भूमि मेरे पिताजी की अलग रही है, मेरी कर्म भूमि अलग रही है।
एक जो गंभीर आरोप लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में Chandigarh में वही शख्स पनप सकता है जो Sanjay Tandon के आगे झुकेगा। Sanjay Tandon ने हाँ कर दी तो भाजपा में उसका कुछ भविष्य है, अदरवाइज नहीं।
नहीं, आज आप सारे आरोप आरोप ही लेके आए, कोई तारीफ भी कर रहे हैं।
ये तारीफ से तो शुरुआत की थी हमने, भारतीय जनता पार्टी जो चुनाव जीती, हाँ।
<laughs> मेरे को लगता है वो वो जैसे जैसे ना वो मछली के को ना आटा आटा लगाने का काम किया, लेकिन अंदर कांटे दबा के रखे हुए थे।
आप ही ने अभी ही सुनाया ना। <laughs> लेकिन आप ही ने कहा ना अभी जो निंदक हैं उनको नीड़े राखिए, और ये मंच वो है संजय जी जिस पर जो आपके निंदक हैं,
नहीं, निंदक तो हमने रखे हुए हैं। आपका नाम बड़ा सही है, जो Chakravyuh है ना, वो Chakravyuh का काम ही ये है कि किसी तरीके से चक्र के अंदर वो लाना।
<laughs> हाँ नहीं आपने कहा ना निंदक, निंदक नीड़े राखिए, हाँ हाँ,
जो आपका सवाल, आपका जो सवाल है, ये सवाल का जवाब आपको हमारे जो करीबी लोग जो टीम में काम करते हैं, आपको उनसे बात करके आपको पता लग जाएगा। कभी भी जिस वक्त आपको कोई भी नेता कोई काम कर रहा होए, उसके उसके अंदर एक पेशेंस भी चाहिए, उसके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटीज़ भी चाहिए, उसको काम करने की समझ भी होनी चाहिए, उसको सबको साथ लेने का तरीका भी होना चाहिए, और जहाँ ज़रूरत होए वहाँ पे आंख भी दिखाने का वो उसके पास मादा होना चाहिए।
लीडरशिप में क्वालिटी होनी चाहिए।
अगर अगर ये चीज़ें सारी ना हों तो एक तरह से जैसे ये पांच उंगलियों के साथ एक मुट्ठी बनती है, इसमें से एक भी उंगली कम हो जाती है तो कहीं ना कहीं वो वीकनेस आ जाती है। आपको ओवरऑल देखा जाए तो लीडरशिप के गुणों में ये सारी चीज़ें बीच में आती हैं।
अभी क्योंकि जो विरोधी होते हैं जाहिर है कि उनका काम यही होता है कि गलतियां गिनवाई जाएं और जो सफलताएं हैं उन पर कहीं ना कहीं उस, उसको ढकने की कोशिश की जाए। तो जाहिर है कि जो आपने आंख दिखाने वाली जो क्वालिटी बताई जो कि लीडरशिप में ज़रूरी है, और वो आप की चाहे आला कमान की बात करें या दूसरों की बात करें, जब तक आपका प्रभाव नहीं होगा तो आपका सुनेगा कौन, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो गुटबाजी की बात है, आपने इतनी सफलताएं गिनवाई, वो दर्शक भी सुन रहे हैं, गुटबाजी पर अभी भी आप काबू पाने में नाकाम रहे हैं।
देखिए, आप किसी भी जगह पर कार्य क्षेत्र में, पॉलिटिकल क्षेत्र में आप देख लें, गुटबाजी कभी भी हंड्रेड परसेंट समाप्त नहीं होती। दो व्यक्ति कहीं पर भी काम कर रहे हैं, आपको ये भी नहीं पता लगता कि आपके साथ चलने वाले व्यक्ति के मन के अंदर भी कहीं ये भाव होता है कि आज आप थोड़ा सा गिरें और मैं वहाँ पर बैठ जाऊं, और कहीं स्वाभाविक भी है ये, क्योंकि अगर भगवान ने मन के अंदर वो लालसा ना दी हो तो शायद कोई आगे ही ना बढ़े।
गिरें,
सो ये थोड़ा-थोड़ा मन के अंदर हर एक के व्यक्ति के मन में होता है कि मुझे भी अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिल सके।
प्रगति नहीं हो।
लेकिन ये गुटबाजी अगर, अगर पॉजिटिव स्पिरिट में ली जाए तो इसका संगठन को फायदा होता है।
2010 से आप लगातार सक्रिय हैं और सक्रिय तो आप बहुत पहले से हैं, लेकिन आपके हाथ में कमान है और उस कमान के चलते जब यहाँ पर चुनाव हो रहे थे लोकसभा के लिए, उस वक्त बहुत सारे आपके चाहने वाले ये सोच रहे थे कि टिकट आपको मिल जाएगा, लेकिन उम्मीदवार उतारा गया पैराशूट से मैडम किरण खेर। तो उस वक्त जो कार्यकर्ताओं को संभाल पाना, क्योंकि गुटबाजी उस वक्त भी चरम पर दिखाई दी, तो अब इस सात साल का जो आपका कार्यकाल रहा, मेहनत वाला, मशक्क़त वाला, इसका फल मिलने की उम्मीद है?
देखिए, जिस वक्त किरण जी की घोषणा हुई उस वक्त कुछ लोगों ने जो है वो पार्टी के विपरीत जाने की कोशिश करी, कुछ लोगों ने वहाँ पर काले झंडे दिखाए, कुछ लोगों ने अंडे डंडे भी मारे, वो डायरेक्टली कुछ लोगों के साथ लिंक, लिंक भी थे,
हमने पूछा था उनसे, हमने कहा जब आप यहाँ पर आए तो आपका स्वागत अंडों और डंडों से हुआ।
तो जो लिंक जो हैं वो सब लोगों के एस्टेब्लिश नज़र आते थे। लेकिन एक चीज़ है मुकेश जी कि हमने जब, जब भी ये काम पे लगे हैं तो पार्टी को सब, सबसे आगे प्रमुख रखा है। जब हमें हाई कमांड का हमें हुक्म हुआ कि संजय जी जाइए, किरण जी को जिता कर लाइए, हमारे को सिर्फ एक कमांड दिखती है, जैसे एक सैनिक को कमांड दिखती है, हमने कार्यकर्ताओं को सबको इकट्ठे करके जिनके मन के अंदर ऐसे भाव थे उनको इकट्ठे किया और हम टीम पर वो उनको लगाया। और जो हमारा डेली का संचालन रहा है उस समय का भी, चाहे ये वाले चुनाव का, कारपोरेशन के चुनाव का, एक संचालन के ऊपर ही हमने विपक्ष को बहुत पीछे छोड़ दिया था। सो मुझे लगता है, जैसे मैंने पहले कहा, माहौल पूरा देश का, शहर का प्रोवाइड जो है वो हमारा केंद्रीय नेतृत्व एक अच्छा माहौल दे देता है, तभी वो ऐसा रिजल्ट दे सकता है।
नहीं, अब आपका अब आपका मन नहीं करता कि जो काम आप दूसरों के लिए करते आए हैं और पैराशूट से जो लोग आए हैं वो वाला काम अब लोग आपके लिए करें, जो आप इतने सालों से संघर्ष कर रहे हैं उसका फल आपको मिले।
और उसको लाने में हमारी टीम, देखिए आपने मुकेश जी, भगवत गीता तो आपने पढ़ी होएगी, उसके कुछ श्लोक भी आपने देखे होंगे, पढ़े भी होंगे।
कर्म किए जा फल की चिंता मत कर रहे इंसान, जो जैसे कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान, यह है गीता का ज्ञान।
अब अगर लेकिन ये ज्ञान हर व्यक्ति को होते हुए भी उसको ढालना अपने जीवन के अंदर, हमने जो जिस वक्त भी ऐसा हुआ है हम अपना काम करने के अंदर लगे हुए हैं।
तो ये भगवत गीता की बात कर रहे थे आप।
अब अब इसका कोई इसका फल मिलना,
मैं आपको जो जो बुद्धा की फिलॉसफी है गीता को लेकर, उन्होंने दो भागों में बांटा इसको, एक साकाम कर्म है, एक निष्काम है। तो आप निष्काम कर्म पे ज़्यादा वो रखते हैं कि कर्म करे जाओ, उसकी इच्छा मत करो फल के।
देखो मुझे बताओ, आपको आपकी किस्मत से अधिक और समय से पहले तो कभी कुछ मिला नहीं।
आज आप बहुत धार्मिक बातें कर रहे हैं।
आपकी आपके मस्तिष्क की रेखाएं जो हैं मेरे में बनाने की तो हिम्मत नहीं है, किसी व्यक्ति में तो होती नहीं है। तो जब मिलना ही उसके साथ है तो लड़ाई किसके साथ है? आप अपना काम करिए। ये तो आजकल ट्रकों के पीछे भी लिखा होता है।
<laughs> क्या?
सो सिंपल यही कि किस्मत से अधिक और समय से पहले किसी को कुछ नहीं मिलता, तो अपना काम करें भाई, झगड़ा किसके साथ है?
<laughs> हाँ।
मुझे जो मिलना है वो मेरी किस्मत के मुताबिक है, मैं किसी से झगड़ा क्यों करूं?
Chandigarh की जनता जिन्होंने आपको इतनी भारी मतों से विजय दिलाई और Sanjay Tandon की पूरे बल्ले बल्ले हो गई, वो भी इसी फिलॉसफी को ले चले कि काम जो होना है वही होगा, <laughs> काम अपनी रफ्तार से होगा।
नहीं नहीं, देखिए काम वो अब आपने अब आपने काम अब आपने काम जो है उसकी परिभाषा बदल दी है।
<laughs> अच्छा,
आपने उसको रिजल्टेंट के साथ वो वो जोड़ दिया है। मैंने कहा कि अपना आप अपना काम नहीं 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 काम अपना करना, काम कि जिस चीज़ के ऊपर आप बैठे हो आप अपना काम करते जाइए, लेकिन काम के साथ आप फल की इच्छा ना करें, ये आदमी के लिए है।
रिजल्ट ओरिएंटेड तो होना चाहिए ना, कर्म भी होना चाहिए।
लेकिन जब आप समाज के लिए कर रहे होते हैं कि यहाँ पे सड़क बननी है, तो आप कहें कि मैंने सड़क क्या मैंने फाइल आगे भेज दी है, टेंडर के लिए आगे कर दिया है, बने ना बने अब मेरे को इससे क्या लेना है, आप इसको वहां पे लगा रहे हैं जो वो दायरा ठीक नहीं है।
<laughs> नहीं, जो आप कह रहे हैं हम उसी को आगे बढ़ा रहे हैं। अभी आखिरी सवाल हम आपसे लें, बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। Chandigarh की जनता आपसे क्या एक्सपेक्ट करे आने वाले समय में, क्योंकि इतने भारी तादाद में मतों से आपको विजयी बनाया। एक व्यक्ति तो ऐसा था उसको एक ही वोट पड़ा और वो घूमता फिर रहा था, यार मेरा वोट, मेरे परिवार का वोट भी मुझे नहीं पड़ पाया, ऐसे कैसे हो सकता है? सवाल उठाए थे, कई चैनल्स ने उसको दिखाया भी बहुत बड़े पैमाने पर।
नहीं, आप देखिए कि कई बार आपका परिवार भी आपको वोट नहीं डालता। ये चीज़ तो उस व्यक्ति को, अमुक व्यक्ति को सोचना पड़ेगा। दूसरा है कि ये जो जो एक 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 जनसंपर्क जो जो
मतलब इतने बुरे दिन भी आ सकते हैं किसी के? नहीं, इतने बुरे दिन भी आ सकते हैं कि अपने परिवार वाला भी एक बंदा भी उसके साथ ना हो।
अरे भाई, कई बार आदमी खुद जाके अपने आप को वोट नहीं डाल पाता, वो कहता है यार इसने क्या किया है। <laughs> ये, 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 ये मत सोचिए, ये तो व्यक्ति की अपनी पर्सनल धारणा के ऊपर है, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा एक क्वेश्चन ना होके
मतलब इलेक्शन में खड़े हो जाएगा, वहां पे जाकर उसमें ये जागृत होगा कि ओहो ये मेरा नाम है, मैंने क्या किया, चलो Sanjay Tandon जी के बंदे को वोट डाल दो।
ये, ये एक, एक, एक नेचुरली ऐसे, ऐसे लोग जो हैं वो ज़रूर वो डालेंगे, क्योंकि जो लोग और जो पार्टी जो डिलीवर कर सकती है उसी पार्टी को और उन्हीं व्यक्तियों को ही वोट जो डाला जाए वही पॉजिटिव वोट है।
हाँ, अच्छा
बाकी लोग नेगेटिविटी के लिए अगर वोट डालते हैं या वोट खराब करने के लिए डालते हैं, आज एक द्विपक्षीय एक तरह से राजनीति वो हो गई है, दो पक्ष सामने नजर आते हैं, एक पक्ष पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहा है, एक, एक पक्ष सिर्फ नेगेटिविटी कर रहा है। देखिए, आप जब विपक्ष भी होता है, विपक्ष के अंदर भी कुछ रूल्स होते हैं कि मुझे इन चीज़ों के ऊपर रेज करना है। आज विपक्ष भी ऐसी बातें रेज करता है कि यार ये, ये, ये नहीं कहा गया, ये नहीं बोला गया, ये शब्द ऐसे हुआ, उन्होंने ऐसा कपड़ा डाल लिया, उसके ऊपर कमेंट करना है। आपके पास कोई, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं रह गया। जैसे मैंने Chandigarh में भी बताया, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं था। और मुझे लगता है कि जनता की ये एक जो बहुत प्रबल सपोर्ट जो हमको मिली है, और ये आने वाले समय में भी इसी तरीके मिलती रहेगी जब जब हमारे लोग काम करते रहेंगे। और ये काम का ही रिजल्ट है जो जनता, अ, मोदी जी को इतना सपोर्ट सारे देश के अंदर कर रही है।
जी। नटशेल में मोदी जी को याद करते हुए, जो आपका धर्म भी है, हम क्लोजिंग में ये कह दें कि Chandigarh की जनता को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे दिन आने वाले हैं, आ चुके हैं
अच्छे दिन आ चुके हैं जी, Chakravyuh से बाहर निकल चुके हैं।
<laughs> जी। बहरहाल आपने अपने कीमती समय में से समय निकाला, हमसे बातचीत की, आपका तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करते हैं और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, ईटीवी की शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
धन्यवाद, धन्यवाद। मेरे को भी बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और जनता को भी अच्छा लगेगा।
बहरहाल Sanjay Tandon साहब ने हमारे सवालों के कितने ईमानदारी से जवाब दिए और किन सवालों में हमें ही उल्टा Chakravyuh में फंसाने की कोशिश की, इसका फैसला हमेशा की तरह आप करेंगे, क्योंकि आप जनता हैं, आप लोग इनको चुनकर भेजते हैं। Chakravyuh को हम यहीं पर विराम देते हैं, लेकिन आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि ईटीवी पर खबरों का सिलसिला हमेशा की तरह बदस्तूर जारी है।